नमस्कार आप सभी को। आज के स्टूडियो में हम बात करेंगे जो आपकी आरपीएससी की जो नई वैकेंसी है कॉलेज डिपार्टमेंट की लाइब्रेरियन की। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा कन्फ्यूजन जो इन दिनों कैंडिडेट्स को लग रहा है कि ये गुड एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है, क्या मैं एलिजिबल हूँ नहीं हूँ। सब लोग अपनी जो है जो परसेंटेज है वो कमेंट कर रहे हैं, काफ़ी रिप्लाई मैंने दिए भी हैं और ये चीज़ हम यहाँ पर एक बार और क्लियर कर लेते हैं। तो आपकी मास्टर डिग्री वाले ही यहाँ पर एलिजिबल हैं, पहली चीज़ तो है उनके पास जो है फिफ्टी फाइव परसेंट जो आपकी है मास्टर डिग्री होनी चाहिए, साथ ही साथ आपका नेट। तो ये सारी चीज़ें क्लियर है, लेकिन मेन यहाँ पर हम बात करते हैं कि गुड एकेडमिक रिकॉर्ड क्या है। गुड एकेडमिक रिकॉर्ड आपका एक चीज़ यही है कि जो आपका मास्टर डिग्री से पहले की जो है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि good academic record means an average of at least fifty five percent marks in three examination preceding to master degree with at least fifty percent marks in graduation and any one of secondary और हाई स्कूल। तो यहाँ पर आपको जो तीन एग्जामिनेशन है मास्टर डिग्री से पहले, तो वो कौन सी है आपकी टेंथ या आपकी ट्वेल्थ और फिर आपकी ग्रेजुएशन, ठीक है। इन तीनों का जो एवरेज मिला करके आपका कितना बनना चाहिए, फिफ्टी फाइव परसेंट। तो आपका हो जाएगा क्या, गुड एकेडमिक रिकॉर्ड। तीनों को मिला करके, तीनों को मिला करके आपका जो है एक एवरेज बनना चाहिए इतना, तो वो बिल्कुल बन लगभग सभी का बन रहा है। एक और चीज़ आप ध्यान रखें कि आपकी जो यहाँ पर बात करें कि इन्होंने तीन चीज़ें बोली है आपके लिए, लाइब्रेरियन के लिए जो एक ग्रेजुएशन है या फिर अगर आपकी जो ग्रेजुएट डिग्री है वो कौन सी है कि बीए आपके लिए है, क्योंकि अगर आपने बीए की हुई है, बीएससी की है, उसके बाद की है वो अलग है, लेकिन आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी कौन सी है वो आपकी है बैचलर्स इन लाइब्रेरी साइंस या फिर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस, वो चीज़ है। तो आपको अगर आप मान लो बीए में नहीं है, आपकी फोर्टी परसेंट ये या फिर कम है, तो आपको किसको मेंशन करना है इसको, ठीक है। अब यहाँ पर आपका जो टेंथ का और ट्वेल्थ का और आपका ग्रेजुएशन का मिला करके ये चीज़ है। यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि fifty percent marks in graduation की फिफ्टी परसेंट आपका होना चाहिए, या तो ग्रेजुएशन, एक तो ग्रेजुएशन में, या फिर आपका ऑप्शन दिया हुआ है कि टेंथ या फिर ट्वेल्थ में, मतलब एक में आपका जो है फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, यहाँ पर आपका दिया हुआ है। और जो एग्रीगेट बनेगा वो आपका क्या रहेगा, फिफ्टी फाइव परसेंट तीनों को मिलाकर के मास्टर डिग्री की पहले की। फिफ्टी फाइव परसेंट जो एक है वो आपका मास्टर डिग्री का खुद का अलग है कि fifty five percent master degree में तो चाहिए, लेकिन इससे पहले भी चाहिए। तो ये चीज़ आपकी क्लियर है, तो बस इतना सा ही ये है और बाकी कुछ इसमें आपको नहीं, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। ये चीज़ अगर आप फुलफिल कर रहे हैं तो आप बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हैं। अब आपका जो अगर पॉइंट स्केल के अंदर आपके जो ग्रेड्स है उसके अंदर आप जो है अपना कैलकुलेट कर सकते हैं।
परसेंटेज में है तो वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। बाकी तीनों को मिलाकर के आपको 55 परसेंट एक तो देखना है कि गुड एकेडमिक रिकॉर्ड में एक आपका अलग से आपका मास्टर डिग्री के अंदर है। इसके अलावा अगर आप फाइनल ईयर में है और अपनी एग्जामिनेशन के लिए अभी देंगे या फिर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बहुत अच्छे से कीजिए ताकि आपकी जो है इतनी परसेंटेज बने। साथ में नेट के लिए प्रिपेयर करें तो आप अपेयरिंग में भी जो अप्लाई करेंगे ताकि आपके आगे तक का जब वो पूरी जो प्रोसीजर हो वहाँ तक आपका जो है कंप्लीट हो जाए, अपनी आपकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो सब कुछ फिल फुलफिल कर ले। बस इतना सा ही आपका गुड एकेडमिक रिकॉर्ड है। एक आपका ये है कि आपका वैसे भी एक गुड एकेडमिक रिकॉर्ड हो कि आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपको ईजीली आपको जो है मिल पाए, जैसे कि आप बाद में जब सिलेक्शन के बाद सर्टिफिकेट वगैरह बनवाते हैं तो वो तो उस चीज़ को लेकर के चलेंगे तो थोड़ा इजी रहेगा। बाकी इतना गुड एकेडमिक रिकॉर्ड को लेकर के कंफ्यूज मत होइए, सीधी सी ये लाइन यहाँ पर दी हुई है, वही चीज़ है। इसके अलावा इससे पहले भी एक बार है ना, जो पहले काफ़ी पहले की न्यूज़ है दैनिक भास्कर की, उसमें लिखा गया था कि आरपीएससी ने जो बताया था कि अगर 50 परसेंट भी यहाँ पर है तो एलिजिबल है, लेकिन हालांकि इसमें मेंशन नहीं किया हुआ है, वो एक न्यूज़ थी उस समय की। इसके अलावा इस पर यह भी लिखा हुआ था, दैनिक भास्कर की न्यूज़ थी कि जो लगभग सात आठ साल पहले की, और यहाँ पर बताया गया था कि जो राजस्थान यूनिवर्सिटी थी उसमें जो तीनों का जो था, जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन, इनका तीनों अगर फिफ्टी परसेंट ही बना था, उनमें भी जो है अगर फिफ्टी परसेंट भी बनाए तो भी उनको जो है एलिजिबल माना गया था गुड एकेडमिक रिकॉर्ड के अंदर। वो थोड़ा पहले की बातें थी, लेकिन अभी यहाँ पर जो मेंशन किया हुआ है वो आपका फिफ्टी फाइव परसेंट है यहाँ पर। इसके अलावा आपको कोई क्वेरी हो तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। साथ में राजस्थान लाइब्रेरियन टेलीग्राम चैनल से जुड़े। हमारा जो लाइब्रेरियन जॉब्स टेलीग्राम चैनल है, इवन सबसे बड़ा टेलीग्राम चैनल है जॉब्स के मामले में, तो ज़रूर ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। साथ में आपका जो सिलेबस है आउट हो चुका है, चेक कर लीजिएगा, पेपर वन का, पेपर टू का, पेपर थ्री का। और साथ ही साथ यहाँ पर जो पैटर्न रहेगा वो भी आप समझ सकते हैं। पुराने पेपर्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका भी वीडियो आ चुका है, तो ज़रूर चेक कर लीजिएगा। Thank you.